Hello everyone, welcome back to Anamika market vlogs. Guys I hope you are doing well. तो आज की वीडियो होने वाली है Inderlok Thursday market की, जो कि कल की बिल्कुल ताज़ा ताज़ा वीडियो है। गाइस रात में मेरे हाथ में थोड़ा सा दर्द था, इसलिए वीडियो कल शाम को नहीं अपलोड हो पाई थी। और गाइस आज की वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आएगी, लेकिन एक चीज मैं आपको बताना चाहती हूँ। एक चीज आज मैंने वीडियो में आपको ऐसी दिखाई है, अगर आप पूरी वीडियो ना भी देखें तो प्लीज वो एंड का पार्ट जरूर देख के जाना। आप लोगों के लिए सतर्कता के लिए मैंने बहुत एक ऐसी चीज रिकॉर्ड करके लाई है आज, जो कि मेरे को अपलोड करनी थी और दिखाना था आप लोगों की मार्केट में क्या होता है। तो प्लीज उस पार्ट को मिस मत करना, वीडियो को पूरा देखना। और अगर आप लोग उस पार्ट से कुछ भी सीखें, आप उसके बारे में अपने रिव्यूज जरूर शेयर करके जाना। सो गाइज आज की वीडियो में मैं आपको वुलन कलेक्शन और एथनिक कलेक्शन और भी बहुत कुछ जो जो मार्केट में था वो सब दिखाऊंगी। ज़ारा वाले भैया के नए नए बैग्स भी आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए ज्यादा देरी ना करते हुए मुझे लगता है वीडियो को शुरू कर देना चाहिए। और अगर आपको जो भी कोई डाउट हो या कोई भी आपकी राय हो तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर करना। पूरी लाइव लोकेशन आपको वीडियो में दिख जाएगी। तो चलिए देखते हैं।
अगर आप सारी ही मार्केट्स की ट्रेंडिंग और बेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
सो गाइस ये है मेट्रो का गेट नंबर पाँच और आप लोग जब मेट्रो से उतरेंगे तो गेट नंबर पाँच की तरफ आप आ जाना। रेड लाइन से भी आप इधर एग्जिट कर सकते हो और आप ग्रीन लाइन से भी यहाँ पे आ सकते हो। और मार्केट में पहुंचने का टाइमिंग है सुबह नौ बजे से लेके दोपहर में एक बजे तक आप जो है यहाँ पे आ सकते हो। एक से दो बजे तक भी आप आ सकते हो। तो मार्केट आपको लगी हुई मिलेगी। तो देख सकते हो आप मेरे पीछे Inderlok Market है और यहाँ पे मेट्रो स्टेशन भी है, तो देख लीजिए।
सो, चलिए चलते हैं मार्केट में और देखते हैं आज क्या क्या है। So let's go.
उसके बाद देखिए मैंने जैसे ही एंटर किया, यहाँ पे मुझे मिले ये स्टॉल्स वाले भैया सबसे पहले, और ये ढाई सौ रुपए से लेके चार सौ रुपए तक के स्टॉल्स जो है सेल कर रहे थे। स्टॉल्स बोल लो, शॉल्स बोल लो, इसमें फुलकारी शॉल्स भी थे। इस टाइप के काफी अच्छे अच्छे वर्क वाले शॉल इन भैया के पास थे। आपको इनके पास ढाई सौ रुपए वाला पीस भी मिल जाएगा, तीन सौ वाला भी मिल जाएगा और चार सौ वाला भी। डिपेंड करता है कि आपको कौन सा पसंद आएगा, आप कौन सा लोगे। तो देख सकते हो ये रेड वाला जो भैया के गले में है ये चार सौ रुपए का है, और भैया जो है अपने गले में डाल डाल के अपने शॉल्स जो है सेल कर रहे थे। और नीचे से भैया को मैंने बोला भैया ढाई सौ वाला दिखाओ, तो ये वाला स्टॉल होने वाला है ढाई सौ रुपए का। It's not a stall guys, ये शॉल ही होने वाला है प्रॉपर। और देखिए यहाँ पे काफी सारे शॉल्स वगैरह भैया ने लाए हुए हैं। और धूप बिल्कुल कड़ाके पे थी आज, मॉर्निंग में काफी अच्छी धूप निकल आई थी। और उसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे काफी सारे कलर डिजाइन पैटर्न के आपको शॉल्स देखने को मिल जाएंगे। अब मैं दिखा देती हूँ आपको थोड़ा सा फैब्रिक। बीस रुपए मीटर में यहाँ पे जॉर्जेट का फैब्रिक मिल रहा था, जिसमें काफी सारे अलग अलग कलर्स थे, देख सकते हो आप। और इस टाइप के शेडेड फैब्रिक भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ बीस रुपए मीटर से शुरू हो जाएंगे ये। और काफी अच्छे अच्छे फैब्रिक्स हैं। देखो पीछे साड़ी का फैब्रिक लग रहा है वो बीस रुपए मीटर से। और यहाँ पे काफी अच्छा अच्छा आइटम था। अब मुझे यहाँ पे देखिए कोट वाले भैया, इनके पास काफी अच्छे कोट थे दो सौ दो सौ रुपए में। और यहाँ पे भैया ने अपना कलेक्शन लगा रखा था। इसमें आपको बच्चों के स्कूल ड्रेसेस, गर्म ड्रेसेस के कोट्स भी मिल जाएंगे। तो देख सकते हो दो सौ दो सौ रुपए का ये आइटम होने वाला है।
सिर्फ और सिर्फ दो सौ में मिल जाएंगे आपको ये। और इसमें काफी सारी चीजें थी। उसके बाद अस्सी अस्सी रुपए में यहाँ पे ऑर्गेन्जा के दुपट्टे मिल रहे थे, जिनको आपको बस साइड से आ, क्या बोलते हैं उनको पाइपिंग कराना है या फिर क्या बोलते हैं पीको कराना है, कुछ ऐसा। तो आप देख सकते हो अस्सी अस्सी रुपए में काफी अच्छे दुपट्टे मिल रहे थे। आप चाहे तो इन पे फोर साइड बॉर्डर एक चौड़ी लेस लगा के इनको महंगा दुपट्टा भी बना सकते हैं। आपकी क्रिएटिविटी देख लीजिए, आपको कितनी क्रिएटिविटी इनके साथ करनी है, लेकिन मुझे काफी अच्छे लगे। आगे में मिली मुझे ये डेढ़ सौ रुपए की सेल। इसमें काफी अच्छी अच्छी जर्सियां और जैकेट मौजूद थे। स्वेटर्स भी बोल सकते हो आप, लेकिन मुझे जर्सी बोलने में एक अलग ही मजा आता है, बचपन की याद आ जाती है। तो देख सकते हो वन फिफ्टी रुपीज का आइटम है। उसके बाद यहाँ पे ढाई सौ के दो पीसेस मिल रहे थे शॉल के, पर ये भैया थे नहीं, तो अंकल ने कहा ये अभी है नहीं, जब आएगा तब आप बना लेना। उसके बाद देखो यहाँ पे ये जो फैब्रिक आपको ब्लू वाला दिख रहा है, ये मुझे काफी पसंद आया, गोटा पट्टी का फैब्रिक। एक सौ बीस रुपए मीटर भैया बोल रहे थे, लेकिन आप जब ज्यादा लेंगे तो बार्गेनिंग भी आप यहाँ से कर सकते हैं। उसी के साथ साथ भैया ने यहाँ पे चालीस रुपए मीटर के फैब्रिक भी डाल रखे हैं, देख सकते हो आप। ये सब आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ फोर्टी रुपीज मीटर में। और यहाँ पे एक भैया थे जो कि दे रहे थे एक सौ साठ रुपए में लहंगा स्कर्ट, देख सकते हो इसमें लहंगे भी थे, स्कर्ट्स भी थे और भी बहुत अच्छे अच्छे आइटम थे इसमें, देख सकते हो। ये एक सौ साठ रुपए में मिल जाएंगे आपको। कितना प्यारा लग रहा है, कितना हैवी लग रहा है। आप इसको ब्राउन ब्लाउज के साथ कैरी कर सकते हो। ये देखो एक व्हाइट वाला था, ये कॉटन में था, इसमें ब्लू कलर के फ्लावर बने हुए थे एम्ब्रॉयडेड, और भी काफी प्यारे प्यारे डिजाइन के इन्होंने डाल रखे थे, देख सकते हो आप। कोई भी ले लो, एक सौ साठ रुपए के मिल जाएंगे आपको ये, देख सकते हो। इसमें अलग अलग तरह के थे गाइस, छोटे बड़े और हैवी स्कर्ट्स भी थे इसमें कुछ कुछ। और ये शायद केवल स्कर्ट्स स्कर्ट्स का ही था और एक दो के साथ दुपट्टा भी था उनका, देख सकते हो। ये आपको मिल जाएगा एक सौ साठ रुपए में सिर्फ और सिर्फ। और एक आंटी ने लिया था तो उन्होंने सिर्फ डेढ़ सौ रुपये दिए थे, तो आप इन्हें अगर आपको भी मिल जाए तो आप भी डेढ़ सौ में ले सकते हो। गर्म सूट मिल रहे थे यहाँ पे पाँच सौ रुपए के। उसके बाद ये भैया है फैब्रिक वाले, जो मैंने अभी आपको आगे दिखाया था ना, उन्होंने पीछे में फैब्रिक से और भी कलर लगा रखे थे। टापेटा है चालीस रुपए मीटर ये वाली। उसके बाद ये है एक सौ बीस रुपए मीटर, जो आप देख रहे हो इसमें कलर काफी सारे मौजूद है, पीछे में ब्लू कलर भी दिख रहा होगा आपको। तो ये होने वाला है। और उसी के बाद दो भैया के हाथ में है, ये है चालीस रुपए मीटर का, और भैया की लोकेशन है ये ये Inderlok मेट्रो स्टेशन वाली मार्केट ही है जो मैंने आपको ऊपर से दिखाई थी खड़े होके, तो वहीं पे आपको मिल जाएगी। गाइज इस, इस वीडियो के पार्ट टू में आपको और भी काफी कुछ देखने को मिलेगा, इसीलिए Inderlok की इस बार की सीरीज मिस मत करना। ज़ारा वाले भैया का collection, branded makeup, branded clothes, branded जूते चप्पल आपको मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट्स में देखने को। तो इसीलिए आप लोगों को Inderlok की वीडियो तो बिल्कुल भी नहीं मिस करनी है। और अगली बार Inderlok कौन कौन आ रहा है ये मुझे जरूर बता देना। यहाँ पे मुझे अगेन मिली डेढ़ सौ रुपए की सेल, इनमें काफी अच्छे अच्छे कोट्स जैकेट जो है मौजूद थे, प्यारे भी काफी लग रहे थे। ये देखो इस टाइप की पफर जैकेट वगैरह मिल रही थी, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मार्केट में थोड़ा थोड़ा जो रेट है चीजों का वो थोड़ा थोड़ा हाई था। लेकिन मुझे टेडी बियर वाली स्वेटशर्ट काफी पसंद आई, डेढ़ सौ रुपए की ये सेल में थी। नीचे में जैकेट्स भी थे, इसमें लोवर्स वगैरह भी थे।
उसके बाद जो छोले भटूरे वाले भैया हैं उन्हीं के जस्ट बराबर में ये भैया लगाते हैं बैग्स। ये देखिए, ये साढ़े छह सौ रुपए का बैग भैया बोल रहे थे, ये रहे छोले भटूरे वाले भैया के बराबर में, देख सकते हो साढ़े छह सौ का बोल रहे थे, बट मुझे ये बैग कुछ खास पसंद नहीं आया। उसके बाद ये देखिए, ये हल्का सा बैग था, इसमें एक ही चेन थी और ये भैया बोल रहे थे साढ़े तीन सौ का। पहले भैया के पास जो बैग मिल रहे थे, जब मैंने आपको फर्स्ट टाइम दिखाया था अपनी वीडियो में इनको, तब मुझे ऐसा लगता था कि इनके पास काफी सस्ते और काफी अच्छी क्वालिटी के बैग्स मिलते हैं, लेकिन अभी मुझे इनके पास ऐसा कुछ नहीं दिखा। मैं आपको बेवजह झूठ बोलूं कि नहीं गाइज लेना जरूर लेना, ऐसा मुझे नहीं लगा। ये देखो, ये साढ़े छह सौ रुपये का बैग है, तो ये देखो, ये भैया बोल रहे थे लेदर का है, और ये देखो ये वाला बैग भैया बोल रहे थे ये छह सौ रुपये में आपको मिल जाएगा कुछ, ठीक है। आप, आप ही बताइए इन बैग्स में क्या है जो आप इन्हें पटरियों से छह सौ रुपए का खरीदेंगे? मतलब मेरे लिए तो मैं तो नहीं खरीदूंगी, आप बताइए आपकी क्या राय है। पहले जब भैया बैग लाए थे वो अच्छे लाए थे तो इन्हें खरीदने में मजा भी आता, तब भैया तीन सौ साढ़े तीन सौ में दे भी रहे थे। अब तो इन्होंने रेट ही अपने पाँच सौ छह सौ सात सौ रुपए तक भी कर दिए हैं। तो लेकिन मुझे एक भी बैग ऐसा नहीं लगा कि हाँ भाई इन्होंने जो रेट बताया है वो रेट सही है, क्योंकि मुझे काफी ज्यादा इनका रेट हाई लगा और क्वालिटी भी वो नहीं लगी जो ये पहले मतलब लाए थे। एक दो बार शायद गलती से इनके पास वो क्वालिटी आ गई थी, लेकिन अभी इनके पास ना कोई बैग ऐसा था जो हमें लेना मतलब वर्थ it रहेगा और ना ही किसी बैग की क्वालिटी अच्छी थी। जो बैग आपको मार्केट में सौ सौ रुपए की सेल में मिल जाएंगे, जो मैंने रेड वाला उठाया, यहाँ पे इसका प्राइस भैया दो सौ रुपए बोल रहे थे। तो अब तो मैं इस शॉप को आपको नहीं रिकमेंड करूंगी, आगे आपकी मर्जी है कि आपको लेने हैं या नहीं लेने हैं। सस्ता महंगा और अच्छा बताना मेरा फर्ज है, झूठ बोलना, शुगर कोटेड बातें करना ये मेरा काम नहीं है। तो इसीलिए जो भी रियलिटी होती है मैं आपको हमेशा रियलिटी चेक देती हूँ मार्केट का। यहाँ पे है ये भैया दो सौ रुपए साड़ी वाले, और इनके पास दो सौ दो सौ में काफी अच्छी साड़ियां मिल जाएंगी, देख सकते हो दो सौ दो सौ रुपए में साड़ियां मिल जाएंगी। कलर पैटर्न डिजाइन काफी सारे मिल जाएंगे और इनमें ब्लाउजेज और पल्ला काफी अच्छा आता है। आप अगर चाहें तो ये ब्लू कलर भी ले सकते हो, ये काफी प्यारा है। और मेरे पास भी किसी टाइप की ब्लू कलर की साड़ी है। और आप बताइए आपके पास जो साड़ी है, आपकी फेवरेट कलर की साड़ी कौन सी है? मतलब आपके पास जितनी भी साड़ी है उनमें से जो आपकी फेवरेट साड़ी है उसका कलर कौन सा है, जल्दी जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे दो सौ दो सौ रुपए की सेल लग रही थी, जिसमें ये इस टाइप के गरम कुर्ते वगैरह, गरम जर्सियां वगैरह मौजूद थी। लोकेशन मैंने आपको दिखा दी है, देखो। और गाइज, अ, कभी-कभी ना क्या होता है कि बहुत ज्यादा लोग मेरे आगे पीछे होते हैं, इसकी वजह से वो बार-बार धक्का देते हैं या फिर मेरे कैमरे के आगे अपना हाथ लेके आते हैं, तो इस वजह से कभी-कभी आपको ऐसा लगता होगा कि अनामिका की वीडियो शेकी है। लेकिन आप एक चीज मैं आपको आज समझा देती हूँ, जहाँ पे जाके मैं वीडियो रिकॉर्ड करके लाती हूँ ना गाइज, वहाँ पे कोई भी यूट्यूबर नहीं जाता, क्योंकि वहाँ पे धक्का मुक्की ही इतनी होती है कि वहाँ पे कोई जाना ही नहीं पसंद करता। लेकिन मुझे आपको ग्राउंड रियलिटी की जानकारी देनी होती है, मार्केट के ग्राउंड्स बताने होते हैं कि भाई कैसी है कैसी नहीं है, और ये भी मिल जाएगा यहाँ पे। तो इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो बहुत मुश्किल से रिकॉर्ड करके लाती हूँ। तो प्लीज़ ये जो थोड़ा सा शेकी हो जाता है वीडियो, लोग बाग जो है धक्का मुक्की करते हैं, कुछ लोग आंटियां जो है कैमरे के आगे हाथ कर देती हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा मतलब मैं समझ सकती हूँ ऐसा होता है, लेकिन फिर भी मेरी वीडियो में आपको क्लैरिटी में तो I don't think कि कोई प्रॉब्लम आती होगी, आपको क्लियरली समझ में आता होगा। और जो बाकी यूट्यूबर्स हैं वो मोस्टली दुकानों की वीडियो बना के लाते हैं, अंदर दुकान में जाके बना के लाते हैं सूट वगैरह की, या फिर पर्टिकुलर एक स्थान पे खड़े होकर बनाते हैं, तो इसीलिए वहां पे उनको इतनी दिक्कत नहीं होती। लेकिन मैं ये मेट्रो वाली साइड, आपने भीड़ देख लिया होगा ऊपर से कितनी भीड़ थी। अब इस भीड़ में जाके वीडियो रिकॉर्ड करना बहुत ज्यादा मतलब टास्की हो जाता है। तो ये देख लीजिए, ये 200 वाली सेल मैंने आपको दिखा दी है। इसमें आपको मिल जाएंगे इस टाइप के बहुत अच्छे अच्छे आइटम, पैंट्स वगैरह मिल जाएगी। ये देखिए इस टाइप की बेल बॉटम काइंड ऑफ की पैंट मिल जाएगी, बहुत प्यारी पैंट थी ये, और साइज भी आपको काफी सारे मिल जाएंगे। इस टाइप की जर्सियां, स्वेटर्स मिल जाएंगी आपको। और उसके बाद यहाँ पे गॉगल्स वाले भैया थे, इनके पास 20, 30, 40, 50 रुपए तक के गॉगल्स मिल जाएंगे। मेरे पास डिमांड आई थी अनामिका सनग्लासेस दिखाना इस बार, तो दिखा दी है भाई सनग्लासेस, देख लो और आके ले लो, खरीद लो, ठीक है। और गाइस जो पार्ट मैंने आपको शुरू में बताया था ना कि इस पार्ट को मिस मत करना, प्लीज आप वीडियो में बने रहिएगा। आप जब उस पार्ट को देखेंगे ना, आपको सच में कुछ तो ऐसा लगेगा जो आप पक्का पक्का कमेंट करके जाओगे। तो प्लीज वीडियो को मिस मत करना, ना आप वीडियो को स्किप करना। आज की वीडियो मैं आपको, मैंने जो जानकारी शेयर करी है, आप चाहें तो आप वीडियो को स्किप करके आगे पार्ट देख सकते हैं, लेकिन प्लीज आप वीडियो में पूरी जानकारी लेके जाना। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे आपको फिफ्टी फिफ्टी रुपीज में सेल मिल जाएगी, जिसमें आपको जर्सियां, स्वेटर्स और भी काफी अच्छे अच्छे आइटम मिल जाएंगे। जैसे कि आपको इसमें कुछ लोवर्स भी देखने को मिलेंगे। ये देखिए फिफ्टी रुपीज वाली सेल है। और मैंने भैया को बोला भैया एक दो पीस दिखा दो, लेकिन भैया अपना पूरा गुज्ज का गुज्ज उठा के फेंकने में लगे हुए थे। उसके बाद मैं यहाँ पे नहीं रुकी, लेकिन हाँ ये है कि कलेक्शन इनके पास ठीक मिल जाएगा आपको। देख सकते हो काफी सारे लोग इनके पास शॉपिंग कर रहे थे। पचास पचास रुपए का इनका आइटम होने वाला था। तो ये रही आज तक की मेट्रो की मार्केट। उसके बाद देखिए ये भैया है, अब हम आ गए ग्रीन मस्जिद वाली गली के कट पे। यहाँ पे आपको काफी अच्छे अच्छे इयररिंग्स, ज्वेलरी, कड़े वगैरह देखने को मिल जाते हैं। नेकलेस, रिंग्स भी भैया काफी अच्छी लाते हैं और काफी ज्यादा भीड़ होती है भैया के पास। इनके पास पैर रखने की भी जगह नहीं होती है। तो देख सकते हो काफी अच्छे अच्छे इयररिंग्स भैया लाए हुए थे और स्टिल भैया अपना कलेक्शन जो है अपडेट कर रहे थे, लगा रहे थे। तो देख सकते हो काफी अच्छे अच्छे इयररिंग्स, चांद बालियां वगैरह इसमें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप लोग इयररिंग्स वगैरह की शॉपिंग करना चाहते हो तो आप इनसे आके कर सकते हैं। कलेक्शन काफी अच्छा है, कलर सारे मिल जाते हैं, डिजाइन काफी सारे मिल जाते हैं, रिंग्स वगैरह मिल जाती हैं, बैंगल्स मिल जाती हैं। अब हम चलते हैं गेट के अंदर। यही है वो गेट जिससे हमारी मेन मार्केट Inderlok के अंदर की शुरू होती है। जो मैंने अभी तक दिखाई वो मेट्रो वाली थी, अब हम दिखाते हैं आपको अंदर वाली मार्केट। तो जैसे ही मैं एंटर हुई, सबसे पहले मुझे गली के कोने पे मिल गई ये भैया सौ सौ रुपए में गरम लोअर सेल कर रहे थे और क्वालिटी काफी अच्छी लगी, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा वीडियो में। सौ सौ रुपए के मिल रहे थे।
इसी के साथ साथ ये जो है ट्राउजर पैंट वगैरह भी सेल कर रहे थे, ये भी सौ सौ रुपए की होने वाली थी और इसके अंदर भी गर्म फैब्रिक लगा हुआ था। तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज में आपको मिल जाएंगे इस टाइप की ट्राउजर्स। तो देख सकते हो यहाँ पे सौ सौ रुपए वाली सेल में मिल रही थी। उसके बाद ये एक शॉप है जिसके पास काफी अच्छे अच्छे गाउन्स वगैरह रहते हैं, लेकिन भीड़ इतनी थी तो मैंने एक पीस आपको रिकॉर्ड करके दिखाया। अभी मैं आपको एक ऐसी गाउन की शॉप दिखाऊंगी जिसपे आपको सिर्फ और सिर्फ छह सौ रुपए में बहुत अच्छे गाउन देखने को मिलेंगे, तो अभी आप बने रहिएगा। उसके बाद मिल जाएंगे यहाँ पे आपको लटकन्स, इसमें आपको काफी अलग-अलग तरह की अलग-अलग डिजाइन की लटकन्स वगैरह देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ आप देख सकते हो यहाँ पे कलर्स वगैरह सारे मिल जाएंगे, डिजाइन आपको काफी सारे मिल जाएंगे, बटन्स वगैरह मिल जाएंगे। यही है वो भैया जो कि छह सौ रुपए में प्रोवाइड करते हैं काफी अच्छे गाउन्स। ये देखिए छह सौ रुपए की सेल है, आप कोई भी गाउन ले सकते हैं। ये वाला आपको मिल जाएगा छह सौ रुपए में। और ये देखिए ये गेट है जहां से हमने एंटर किया और यहाँ पे भैया की दुकान है। ऐसा नहीं है, आप लोग यहाँ पे आके जो है बार्गेनिंग भी कर सकते हैं। एक आंटी थी, उन्होंने लिया तो उनके लिए भैया ने बार्गेनिंग भी कर दिया था। तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ छह सौ रुपए में ये गाउन्स देखने को मिल जाएंगे, जिनकी क्वालिटी काफी अच्छी होने वाली है। इसमें आपको कुछ कुछ क्रॉप टॉप वगैरह की वेरायटी भी देखने को मिलेगी। उसी के साथ आप देख सकते हो कलर्स वगैरह काफी सारे मिल जाएंगे। ये देखिए ये रेड कलर का था, ये भी आपको सिर्फ सिक्स हंड्रेड में मिल जाएगा। नीचे में आपको मरून ग्रीन कलर के काफी अच्छे अच्छे पीसेस थे, लेकिन एक एक पीसेस दिखा के उठाना और पॉसिबल ये आपको पता है नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे आपको काफी अच्छी क्वालिटी के गाउन्स देखने को मिलेंगे। ये देखिए छह सौ रुपए में कितना प्यारा गाउन जो है भैया ने प्रोवाइड करा रखा है। बहुत अच्छी क्वालिटी का ये गाउन होने वाला है। और उसके बाद देखिए कलर बहुत प्यारा है, डिज्नी कलर है। उसके बाद मुझे मिले आगे वेलवेट वाले चूड़ी वाले भैया। मैं निकल गई थी दूसरी वाली गली में, जो अपना ये जो कूड़ेदान वाली गली पड़ती है उस तरफ, तो वहां पे जस्ट कोने पे मुझे मिले ये भैया और इनके पास जो है पचास पचास रुपए में ये मिल रही थी चूड़ियां। अब मेरे को आपको एक सूट की दुकान दिखानी थी जो कि आपको पड़ेगी जब आप Inderlok के दूसरे वाले गेट से आएंगे उधर से, तो ये आपको उस साइड से पड़ जाएगी जो आपका विश्व जो स्कूल है उसके बराबर में भैया लगाते हैं दुकान। देख सकते हो यहाँ पे आपको साढ़े तीन सौ रुपए में मिल जाएंगे ये सूट और आपको मिल जाएंगे ये सूट देखिए सिर्फ और सिर्फ थ्री फिफ्टी रुपीज में। क्वालिटी इनकी काफी अच्छी होने वाली है, साढ़े तीन सौ रुपए में I think काफी काफी अच्छी क्वालिटी भैया जो है प्रोवाइड कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ थ्री फिफ्टी रुपीज में। कलर डिजाइन पैटर्न काफी सारे थे इसमें और इसमें बॉटम मिल जाएगा आपको ढाई मीटर। कलर्स देखिए काफी प्यारे हैं, ये देखिए डिजाइन काफी अच्छे हैं और वर्क भी इन पे काफी अच्छा जो है मौजूद कर दिया गया है। रेड कलर के सूट भी इसमें अवेलेबल थे, ग्रीन भी थे, पर्पल भी थे, ब्लैक कलर के भी काफी अच्छे अच्छे सूट्स थे। तो देख सकते हो आप थ्री फिफ्टी रुपीज इनकी रेंज होने वाली है। पीछे में भैया ने इनके डेमो पीसेस भी लगा रखे थे, वो भी मैं आपको अभी दिखा दूंगी, तो देख लीजिएगा इनके डेमो पीसेस भी। ये देखिए ये ब्लैक कलर का सूट था, ये भी काफी अच्छा होने वाला था। ये देखिए इनके डेमो पीसेस है। थ्री फिफ्टी रुपीज में आपको इस टाइप के सूट देखने को मिलेंगे जब आप इन्हें ओपन करके देखेंगे। डिजाइन कलर सब में मिल जाएंगे और बहुत ही अच्छी तरीके की ये जो है भैया ने सेल लगा रखी थी। अब देखते हैं वो पार्ट जिसके लिए मैंने आपको बताया था।
देखिए गाइज, ये लड़का है, ये जो बदतमीजियां होती हैं मार्केट में, ये मैंने आपको दिखाई है। ये लड़का, ये जो दीदी जा रही है आगे, इनके पीछे ही पीछे लगा हुआ है। आप देखिए एक बार, सबसे पहले ये लड़का मेरे पीछे आके खड़ा हुआ, उसके बाद मैंने इसको डांटा और बोला भैया क्या बात है, तो उसने बोला मैडम नहीं नहीं आप गलत समझ रहे हो। उसके बाद ये वहीं से मुड़ा और ये इन दीदी के पीछे पीछे चलने लगा। ये देखिए, और जब दीदी रुकेंगी शॉपिंग करेंगी तो ये इनके पीछे तकरीबन तीन से चार मिनट खड़ा रहा। उसके बाद मैं पीछे से गई, इसने मुझे देख लिया और ये वहां से तुरंत भाग गया। तो इस टाइप की बदतमीजियां जो मार्केट में होती हैं, अगर आप में से कोई भी लड़की या कोई भी लेडीज देखते हुए अगर आपने किसी ने भी देखा हो या कुछ भी ऐसा हो तो प्लीज उस चीज को वहीं पे रिपोर्ट करें। और Inderlok मार्केट में सिक्योरिटी की जो व्यवस्था है वो बहुत ज्यादा लूज है, तो देख लीजिए आप क्या हुआ और क्या नहीं। आपकी इस बात पे क्या राय है प्लीज मुझे कमेंट में बताना। देख सकते हो गाइस, अगर आपको Inderlok मार्केट आना है तो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन आपको पड़ जाएगा Inderlok का। टाइमिंग है सुबह नौ बजे से लेके और तीन बजे तक, और वीकली मार्केट लगती है केवल थर्सडे के दिन। इसके अलावा Inderlok में कोई भी किसी भी प्रकार की मार्केट नहीं लगती है। सो प्लीज बार बार कमेंट बॉक्स में मत परेशान किया करो कौन सा दिन है कौन सा दिन है। मैं पहले ही बता देती हूँ Inderlok की थर्सडे मार्केट, यहाँ पे इसके अलावा कोई मार्केट नहीं लगती, सिर्फ और सिर्फ थर्सडे को लगती है। अगर आप लोग अब ये कमेंट बार बार करोगे तो सच्ची में मैंने नहीं रिप्लाई करना है, फिर आप लोग चाहे मुझे एटीट्यूड वाली बोलो या कुछ भी बोलो। पूरी वीडियो देखा करो यार, सुना करो, तभी तो पता चलेगा। सो गाइस, चोरों चकारों से और इस तरह के बदतमीज लड़कों से सावधान रहें। मैं कल मिलूंगी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए please like share and subscribe to my channel. अगर वीडियो पसंद आई हो और जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो कमेंट में जरूर बता के जाना, वीडियो को जरूर लाइक करना। मैं जल्दी मिलूंगी दूसरी वीडियो के साथ। Bye, take care and love you so much. Subscribe to my channel.